नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बताऊंगा मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बिहार सरकार ने कोरोना लॉकडाउन में ये फैसला लिया है कि जिन लोगों को वृद्धा पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा है वे लोग वृद्धा पेंशन के लिए ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं, जिसके लिए आपको अपने मोबाइल से या नज़दीकी के सीएससी सेंटर पर जा कर के ऑनलाइन आवेदन देना होगा। क्या है पूरी प्रक्रिया, आप मोबाइल से ऑनलाइन आवेदन को कैसे करेंगे, जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को अंत तक देखिए और एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोगों को ये जानकारी मिल सके। चलिए मैं अपना आज का वीडियो शुरू करता हूँ। दोस्तों मोबाइल से वृद्धा पेंशन का आवेदन करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में गूगल को ओपन करें। गूगल को ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करें S S P M I S dot in या हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर के आप इस डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। S S P M I S dot in search करने के बाद आपके सामने पेज ओपन होगा। पेज ओपन होने के बाद फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। देखिए इस प्रकार का एक वेबसाइट ओपन होगा और वेबसाइट पर ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देखिए click here to online, click here to apply online registration for मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना। मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना में आवेदन करने के लिए यहाँ क्लिक करें। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, जैसा कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार का एक पेज ओपन होगा जिसमें आपको इस प्रकार का डिटेल्स मांगा जा रहा है। आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट यानी कि ज़िला को सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपको ब्लॉक सेलेक्ट करना है, यहाँ से ऑटोमेटिक मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना सेलेक्ट किया हुआ रहेगा। यहाँ से आपको अपने वोटर आई कार्ड का नंबर डाल देना है, जो कि वोटर आई कार्ड पर एक नंबर होता है, उसको यहाँ पर डाल देना है। फिर आपका नाम वोटर आई कार्ड के अनुसार यहाँ पर अपना नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना है। यहाँ पे आधार नाम, आधार कार्ड पर जो नाम है उसको उसी के अनुसार यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है जो आपके आधार कार्ड पर हो, और यहाँ से वैलिडेट आधार, आधार सत्यापित करे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप आधार सत्यापित करेंगे, वैलिडेट करेंगे, तो आपके सामने इस प्रकार के एक फॉर्म ओपन होगा, जिसमें आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्कीम का नाम को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे बेनिफिशियरी नाम को डाल देना है, जिसके लिए आप आवेदन कर रहे हैं उनका नाम डाल देना है। यहाँ पे उनके माता पिता का नाम डाल देना है। यहाँ से डेट ऑफ बर्थ को डाल देना है। यहाँ पे कैटेगरी किस कैटेगरी में आते हैं, ओबीसी में है, एसटी में है और या जनरल में है, सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से उनके पिता का नाम डाल देना है। यहाँ पर एज को सेलेक्ट कर लेना है।
जो पहले से ही ऑटोमेटिक सेलेक्टेड होगा या नहीं होगा तो आप यहाँ से सेलेक्ट करके एज साठ वर्ष से ऊपर होना चाहिए। यहाँ से उनका जेंडर लिंग क्या है, मेल है, फीमेल है या एक्स जेंडर है, जो भी है यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ से आपको मोबाइल नंबर एक मांग रहा है तो यहाँ पे एक मोबाइल नंबर को डाल देना है। फिर आपको यहाँ पे देखिए डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ से ब्लॉक को सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ से विलेज सेलेक्ट करना है, यहाँ पे वार्ड सेलेक्ट करना है और यहाँ से एड्रेस को डाल देना है। फिर यहाँ पे पिन कोड को डाल देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे आपको आधार नंबर आपका सेलेक्ट किया हुआ आएगा, ऑटोमेटिक है। फिर यहाँ से जो आप नाम डाले थे वो ऑटोमेटिक यहाँ पे शो कर देगा। फिर अब देखिए आपको यहाँ पे बैंक का डिटेल्स फिल करने के लिए बोला जा रहा है, तो आपको यहाँ पे बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको यहाँ से बैंक का ब्रांच नाम डाल देना है कि आपका बैंक कहाँ पर है, ब्रांच का नाम क्या है। फिर यहाँ से अकाउंट नंबर डाल देना है, यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देना है। अकाउंट नंबर डालने के बाद यहाँ पे देखिए बैंक का आईएफएससी कोड होता है, उसको यहाँ पे डाल देना है। और फिर यहाँ पे जिस नाम से अकाउंट नंबर है, जिस आवेदक के नाम से अकाउंट नंबर होना चाहिए तो उसका नाम यहाँ पे डाल देना है। इतना डिटेल्स भरने के बाद देखिए आपको यहाँ पे एक आधार अपलोड डॉक्यूमेंट, यानी कि आपको यहाँ पे अपने आधार कार्ड का फ़ोटो यहाँ से सेलेक्ट करके और अपलोड कर देना है। फिर यहाँ पे आपको बैंक पासबुक के प्रथम पृष्ठ का फोटोकॉपी, जिसको आपको स्कैन करके यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद यहाँ से कैप्चा फिल करके और फिर जो है सो सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपके सामने इस प्रकार का एक पेज ओपन होगा, एक फॉर्म ओपन होगा, जिसमें आपने जो भी डिटेल्स फिल किया है वो सारे डिटेल्स इसमें शो कर दिए जाएंगे। देखिए यहाँ पे आवेदक का नाम, योजना का नाम, लाभार्थी संख्या, सारे डिटेल्स यहाँ पे आ गए। और जो है सो इसको आपको प्रिंट कर लेना है, प्रिंट करके और रख लेना है। रखने के बाद जो है सो आपका एक सप्ताह से पंद्रह दिन के अंदर में अंदर आपका जो है सो वृद्धा पेंशन के लिए लिस्ट में नाम जारी कर दिया जाएगा। फिर आप जो है सो स्टेटस को चेक कर सकते हैं। चेक करने के लिए फिर वेबसाइट पर आनी है। वेबसाइट पर आने के बाद फिर आपको देखिए यहाँ पे एक सर्च एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है सो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए आपको सिलेक्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिलेक्ट ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से account number, Aadhaar number, mobile number, beneficiary ID जो भी है आप इसको सेलेक्ट करके आधार नंबर से अगर स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आधार नंबर को सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ आधार नंबर डाल करके एप्लीकेशन स्टेटस पर आवेदन की स्थिति खोजे पर क्लिक करके आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका आवेदन किस स्तर पर पहुंच चुका है, आपका वृद्धा पेंशन फॉर्म किस स्तर पर है, आपको कितने दिन के अंदर में वृद्धा पेंशन मिलने लगेगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आएगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।